दोस्तों सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो हम बात करेंगे mitsubishi xpander के बारे में, जिसको कि इंडियन रोड पर टेस्टिंग के दौरान देखा गया है और उम्मीद है कि इस गाड़ी को जल्दी ही Indian market में लॉन्च कर दिया जाएगा। mitsubishi इस गाड़ी की टेस्टिंग Indian market में कर रहा है। इंटरनेशनल मार्केट में बाकी दूसरे देशों में इस गाड़ी को काफ़ी समय से बेचा जा रहा है और ये एक 7 सीटर MPV है। अगर इस गाड़ी को Indian market में launch Kiya जाता है तो इस गाड़ी का कंपटीशन होने वाला है मारुति सुजुकी की आर्टिगा के साथ में, महिंद्रा की मराज़ो के साथ में। mitsubishi की सेल्स Indian market में काफ़ी कम रहती है, वैसे भी उनके प्रोडक्ट काफ़ी कम है Indian market के हिसाब से। उनके जो इंटरनेशनल मार्केट है वहाँ पर उनके काफ़ी सारे प्रोडक्ट है जिनको कि Indian market में launch नहीं किया गया है, लेकिन इस गाड़ी को Indian market में launch होने की पूरी पूरी उम्मीद है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले इस गाड़ी के डिज़ाइन के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे इस गाड़ी के कंफर्ट एंड कन्वीनियंस फीचर्स के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे इस गाड़ी की प्राइस और इस गाड़ी के लॉन्च डेट के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। इस तरह की लेटेस्ट Automobile से जुड़ी सभी जानकारी और लेटेस्ट कार अपडेट हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इस गाड़ी के फ्रंट डिज़ाइन की, तो यहाँ पर आपको बहुत ही शार्प और बहुत ही स्टाइलिश और बहुत ही लुकिंग वाला डिज़ाइन दिया गया है। यहाँ पर आपको एलईडी हेडलैम्प दिए गए हैं और जो अभी लेटेस्ट में ट्रेंड चल रहा है डीआरएल अलग और हेडलैम्प अलग, उस तरह से मतलब आपको डिज़ाइन दिया गया, जैसा कि आपको एमजी हेक्टर में देखने को मिलता है। ऊपर डीआरएल दिए गए हैं और नीचे आपको बम्पर में हेडलैम्प दिए गए हैं। इस तरह का डिज़ाइन आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है और ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगती है फ्रंट डिज़ाइन से। अगर हम इस गाड़ी के साइड डिज़ाइन की बात करते हैं, अगर हम इस गाड़ी के साइड डिज़ाइन की बात करें तो साइड में जैसा कि आप देख सकते हो बिल्कुल आपको MPV वाला लुक इस गाड़ी में देखने को मिल जाता है और साइड से भी ये गाड़ी देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगती है। और जो सबसे ज़्यादा स्टाइलिश बनाते हैं वो इसके हैं एलो व्हील्स का डिज़ाइन। जो एलो व्हील्स का डिज़ाइन है वो इसमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। अब हम चलते हैं इस गाड़ी के रियर में और देखते हैं वहाँ पर आपको किस तरह का लुक देखने को मिलता है। अगर हम इस गाड़ी के रियर डिज़ाइन को देखें तो यहाँ पर रियर में भी आपको काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश डिज़ाइन देखने को मिलेगा। जो इसके टेल लैम्प का डिज़ाइन है वो आपको काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश देखने को मिलेगा। जिस तरह से आपको आर्टिगा में और वोल्वो की दो दूसरी गाड़ियाँ हैं उनमें जो टेल लैम्प का डिज़ाइन दिया जाता है उस तरह का टेल लैम्प का डिज़ाइन इसमें आपको दिया गया है। और जो नीचे बम्पर है वो भी आपको काफ़ी स्टाइलिश और काफ़ी बोल्ड देखने को मिलेगा। बम्पर को थोड़ा सा स्पोर्टी बनाया गया है और इस गाड़ी में आपको रूफ रेल्स का ऑप्शन भी दिया गया है। तो ये सभी हो गई इस गाड़ी से जुड़ी एक्सटीरियर और डिजाइन के बारे में जानकारी। अब हम आगे चलते हैं और बात करते हैं कि इस गाड़ी में आपको कौन कौन से फीचर्स देखने को मिलेंगे। इस गाड़ी के इंटीरियर में आपको 7 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है, जो कि एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले जैसे सभी फीचर्स को सपोर्ट करेगा। अगर इस गाड़ी में मिलने वाले इंजन ऑप्शन के बारे में हम बात करें तो यहाँ पर आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन इंटरनेशनल मार्केट पे जो xpander बेची जाती है उसके अंदर दिया जाता है। और हमें उम्मीद है कि Indian market में भी जो इस गाड़ी को launch किया जाएगा तो इसमें आपको सिंगल इंजन ऑप्शन ही देखने को मिलेगा 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन। अगर हम इसके पावर की बात करें तो यहाँ पर इसमें 106 bhp की पावर और 141 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको देखने को मिलेगा। और जो ये 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन है, इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही गियरबॉक्स देखने को मिल जाएंगे। अगर हम इस गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको इस गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, मतलब कि आर्टिगा से आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतर इस गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलेगी। mitsubishi xpander का जो इंटीरियर है वो आपको बहुत ही ज़्यादा लग्जरियस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 7 सीटर और 6 सीटर का ऑप्शन Indian market में देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको टच स्क्रीन सिस्टम दिया गया है। इस गाड़ी में आपको सनरूफ का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में जो xpander बेची जाती है उसमें भी आपको सनरूफ नहीं दिया गया है। अब हम बात करते हैं इस गाड़ी के प्राइस के बारे में। तो इस गाड़ी का प्राइस 9 लाख रुपए से लेकर 14 लाख रुपए तक Indian market में होने वाला है। अगर इस गाड़ी के लॉन्च डेट की बात करें तो यहाँ पर अभी इस गाड़ी को टेस्टिंग के दौरान देखा गया है और इस गाड़ी को Indian market में टेस्ट किया जा रहा है। हो सकता है कुछ ही महीनों के अंदर इस गाड़ी को मिड 2020 के अंदर Indian market में launch कर दिया जाए। इस गाड़ी को अगर Indian market में launch किया जाता है तो इसका सीधा सीधा कंपटीशन होने वाला है मारुति सुजुकी की आर्टिगा के साथ में, एक्सएल सिक्स के साथ में और महिंद्रा की मराज़ो के साथ में। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस यही जानकारी थी mitsubishi xpander के बारे में। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें Instagram पर फॉलो करें और वहां पर मैसेज करें, हम आपके क्वेश्चन का तुरंत ही जवाब देंगे। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है Instagram का।